हेलो बच्चों, मैं सुनीता बैरवा। आज हम पढ़ेंगे कक्षा 2 यानी कि क्लास सेकंड का चैप्टर नंबर 4। बच्चों, इस चैप्टर में एक संवाद को बताया गया है जिसमें एक टीचर और क्लास के सभी बच्चे ये जानते हैं कि अच्छे बालक कैसे होते हैं। बच्चों, इसमें एक बच्चा मेहुल होता है, मेहुल नाम है उसका, वो शैतानियाँ करता है। तो और क्लास के या कक्षा के सारे बच्चे उनके अध्यापक के पास शिकायत करते हैं और उसके बाद में अध्यापक जो उनके टीचर होते हैं वो उन बच्चों को अच्छे बालकों के सारे गुण बताते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पाठ पढ़ना। अध्यापक से, अध्यापक बच्चों से बोलते हैं वरदान से, एक बच्चे का नाम है वरदान, उसे बोलते हैं आप क्या कहना चाहते हैं। मतलब उस वरदान नाम के बच्चे को सर या टीचर बोलते हैं कि आप क्या कहना चाहते हो वरदान। वरदान जो बच्चा है वो बोलता है, श्रीमान जी सर, मेहुल भैया सबसे लड़ते हैं कि जो मेहुल नाम का बच्चा है वो किसी बच्चे की शिकायत कर रहा है। बच्चों, जो वरदान नाम का बच्चा है वो अपने टीचर से मेहुल नाम के बच्चे की शिकायत कर रहा है और बोल रहा है शिकायत करते हुए कि जो मेहुल है, मेहुल भैया है, वो सभी बच्चों से लड़ते हैं, आज उन्होंने मुझे मारा है और गाली भी निकाली है। यानी कि बच्चों, जो वरदान नाम का बच्चा है वो अपने अध्यापक को बोलता है कि आज मेहुल भैया ने मुझे मारा है और वो हमें, हमें, हमसे या सारे बच्चों से लड़ते हैं और आज उन्होंने मुझसे गाली भी निकाली है। अध्यापक यानी कि उसका टीचर बोलता है, अच्छा आप लोग मेहुल भैया को क्या कहेंगे। मतलब उनके टीचर है वो सारे बच्चों से पूछते हैं कि आप मेहुल भैया को क्या कहोगे। सब बालक यानी कि क्लास के सारे बच्चे एक साथ एक स्वर में बोलते हैं बुरे भैया, किस जो मेहुल है वो बुरे भैया है, सारे बच्चे एक साथ बोलते हैं। अध्यापक सर या टीचर बोलते हैं तो देखो आज हम आपको अच्छे बालक के विषय में बताएंगे। फिर उसके बाद में सर उनके जो टीचर है वो बोलते हैं कि बच्चों तो आज हम आपको सभी अच्छे अच्छे गुण बताएंगे अच्छे बालकों की, कि अच्छे बालकों की हरकतें क्या होती है, वो किस तरीके से सबके साथ व्यवहार करते हैं। अध्यापक चौक से ब्लैक बोर्ड पर अच्छे बालक लिखते हैं और उनके जो टीचर है ब्लैक बोर्ड पे लिख पे हेडिंग डाल देते हैं कि अच्छे बालक। एक बालक जो सबसे मिलकर रहते हैं और किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते हैं। एक बालक, एक बच्चा बोलता है कि जो सबसे मिलकर रहते हैं और किसी से लड़ाई नहीं करते वो अच्छे बच्चे होते हैं। अध्यापक ने सभी बच्चों से पूछा कि अच्छे बालक कौन होते हैं, तो क्लास में एक बच्चे ने अपना हाथ ऊपर किया और बोला कि जो, जो सभी से मिलकर रहते हैं और लड़ाई झगड़ा नहीं करते हैं वो अच्छे बालक होते हैं। अध्यापक, अध्यापक ने कहा वरदान से, आप बताइए कि वरदान अब आप बताओ।
वरदान बोलता है, जो बड़ों का आदर करते हैं उनका कहना मानते हैं और कभी किसी को गाली नहीं देते। मतलब वरदान नाम का बच्चे से जब पूछा सर ने तो वरदान नाम का बच्चा बोलता है कि जो बड़ों का आदर करते हैं, मतलब जो बड़ों का, अपने से बड़ों का आदर सम्मान करते हैं वो अच्छे बच्चे होते हैं और उनका कहना भी मानते हैं। मतलब बड़ों का आदर सम्मान करते हैं और बड़ों का कहना जो मानते हैं और जो कभी किसी को गाली नहीं देते वो बच्चे अच्छे होते हैं। बच्चों, हमने देखा कि अध्यापक ने पूछा तो पहले बच्चे ने कहा कि जो क्लास में या किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते वो बच्चे अच्छे होते हैं। और जब उन्होंने वरदान से पूछा तो वरदान ने बताया कि जो बड़ों का आदर सम्मान करते हैं और गाली नहीं देते वो अच्छे बालक होते हैं। अध्यापक उनके टीचर बोलते हैं बहुत अच्छा, वरदान को बोलते हैं कि बेटा बहुत अच्छा, आपने बहुत अच्छा बताया, क्या आप में से कोई और कुछ बताएगा? और अध्यापक उसको बहुत अच्छा बताया ऐसा बोलते हुए फिर कहते हैं कि क्या आप लोगों में से कोई और भी है जो अच्छे बालक के बारे में बता सकता है कि उसमें कैसे कैसे गुण होने चाहिए। देखिए बच्चों, हम इस डायग्राम में भी देख सकते हैं कि इनके अध्यापक ने ब्लैक बोर्ड पे अच्छे बालक का हेडिंग डाल रखी है, उन्होंने डाल रखा है कि हमें किसके बारे में पढ़ना है या बताना है, तो उन्होंने ये हेडिंग डाल रखी है। और जो बच्चे दिख रहे हैं आपको इस डायग्राम में, वो एक एक करके उनके अच्छे बालक के गुणों को बता रहे हैं सर के। जब सर उनसे पूछते हैं तो उनके बारे में बताते हैं। फिर एक बालक बोलता है, श्रीमान जी सर, जो बड़ों को तू और तुम न कहकर आप कहते हैं और जी लगाकर बात करते हैं वो बच्चे अच्छे होते हैं। बच्चों, एक बालक और वरदान के बताने के बाद में फिर से एक बालक बालक खड़ा होता है और बोलता है कि सर, अच्छा बच्चा वो होता है जो अपनों से बड़ों को तू या तुम लगाकर नहीं बोलता, आप लगाकर बोलता है और जी लगाकर हमेशा बात करता है। अध्यापक टीचर बोलते हैं, ठीक है, मेहुल की ओर इशारा करते हुए, मेहुल आप बताइए। फिर अध्यापक बोलते हैं कि हाँ, आपने भी सही बताया। और फिर मेहुल की तरफ इशारा करते हैं सर कि मेहुल आप बताइए अच्छे बालक क्या कौन से होते हैं और उनमें क्या क्या गुण होते हैं। मेहुल मेहुल बताता है, जो बालक हमेशा पंक्ति में चलते हैं, मतलब जो बालक हमेशा लाइन से चलते हैं, प्रार्थना सभा में हाथ जोड़कर शांत खड़े रहते हैं, मतलब कि जो प्रार्थना सम, प्रार्थना सभा मतलब जब सुबह प्रार्थना होती है बच्चों की तब शांत खड़े रहते हैं, मतलब शैतानियाँ नहीं करते, चुपचाप सीधे खड़े रहते हैं हाथ जोड़कर, वे अच्छे कहे जाते हैं। मतलब जो बच्चा शैतान था मेहुल, जिसने वरदान को मारा था और उसे गाली बकी थी, जब सर ने उस बच्चे से पूछा कि अच्छे बच्चे कैसे होते हैं, उनमें क्या गुण होते हैं, तो मेहुल बताता है कि सर वो बच्चे अच्छे होते हैं जो हमेशा प्रार्थना सभा में पंक्ति में खड़े रहते हैं और शांत हाथ जोड़कर खड़े रहते हैं, वे अच्छे बालक कहे जाते हैं। अध्यापक मेहुल को बोलता है, बहुत अच्छा बेटा, तुमने बहुत अच्छा बताया है। राजन भैया भी कुछ कहना चाहते हैं, राजन भैया की ओर इशारा करके।
उसके बाद में मेहुल राजन भैया की ओर इशारा करते हुए कहते हैं कि सर, मेहुल राजन की राजन भी कुछ बताना चाहता है। राजन के बारे में बोलता है मेहुल कि राजन भी कुछ बताएगा। हाँ राजन आप कहिए। फिर सर बोलते हैं हाँ राजन आप भी बोलो। राजन, श्रीमान जी, सर, जो बालक फर्श व दीवारों पर स्याही नहीं छिड़कते, कि जो बालक फर्श और दीवारों पर स्याही या पेन के पेन की लकीरें नहीं खींचते या उन पे उन्हें गंदी नहीं करते, कागज़ के टुकड़े उधर इधर उधर नहीं फेंकते और कागज़ के जो टुकड़े होते हैं उन्हें बुक्स को फाड़ के या टुकड़ों को या कचरे को है ना क्लास में इधर उधर नहीं फेंकते, डस्टबिन में डालते हैं, मिट्टी में नहीं खेलते और जो बालक मिट्टी में नहीं खेलते हैं, अपने कपड़े गंदे नहीं करते, वे बालक अच्छे होते हैं। बच्चों, मेहुल भैया के बताने के बाद उन्होंने बताया कि जो दीवारों पे लकीरें नहीं करते या अच्छे बच्चे होते हैं या पंक्ति में जो खड़े रहते हैं। फिर उन्होंने बताया कि राजन भैया भी कुछ बताना चाहते हैं, तो राजन ने बताया कि जो बच्चे कागज़ के टुकड़े इधर उधर नहीं फेंकते, मिट्टी में नहीं खेलते, अपने कपड़े गंदे नहीं करते, वे बालक अच्छे होते हैं। अध्यापक बोलते हैं सुंदर, बहुत अच्छा। अब परी कुछ कहेगी और अध्यापक बोलते हैं कि अब परी कुछ बताएगी। बच्चों, परी क्लास में एक लड़की है, उसका नाम परी है, वो उसके बारे में बता रहे हैं। परी की ओर संकेत करके, परी आप बताइए। सर, अध्यापक परी को पूछते हैं, परी आप बताइए। परी बोलती है, जो बच्चे कक्षा में ध्यान से अध्यापक की बात सुनते हैं। परी बताती है कि जो बच्चे अध्यापक यानी टीचर की बात ध्यान से क्लास में सुनते हैं और अपना काम समय पर करते हैं और अपना सारा काम टाइम पे कर लेते हैं, वे वे अच्छे बच्चे होते हैं। मतलब जो परी है बच्चों, वो बताती है कि जो बच्चे ध्यान से सुनते हैं, अपना काम समय पर करते हैं, वे बच्चे अच्छे होते हैं। अध्यापक, टीचर, बच्चों, आपने अच्छे बालक के विषय में आज बहुत सी अच्छी अच्छी बातें बताई। बच्चों, अध्यापक जब सभी बच्चों से पूछ लेता है तो फिर बोलते हैं कि बच्चों, आज हमने अच्छे अच्छे बालक के बारे में बहुत सारी बातें जानी है और आप लोगों ने भी हमें अच्छी अच्छी बातें बताई है कि अच्छे बालक कैसे होते हैं। अच्छे बच्चे अपने माता पिता की सेवा करते हैं, मतलब उनके अध्यापक बोलते हैं कि जो अच्छे बालक होते हैं वो अपने मम्मी पापा की सेवा करते हैं। वे बिना पूछे कभी किसी की कोई वस्तु नहीं लेते और जो है ना बच्चे अच्छे होते हैं वो कभी किसी की चीज़ों को नहीं छूते या उन्हें नहीं लेते बिना पूछे और अपनी वस्तुओं को सही जगह पर रखते हैं और अपनी चीज़ों को हमेशा सही स्थान पर रखते हैं। अच्छे बच्चे हमेशा अच्छे बोल बोलते हैं और अच्छे बच्चे हमेशा सबसे अच्छी अच्छी बातें करते हैं। बताइए आप सब कैसे बच्चे बनेंगे? मतलब जो टीचर है वो बच्चों को पूछते हैं क्लास में कि आप सब लोग कैसे बच्चे बनेंगे, तो एक साथ सभी बच्चे बोलते हैं कि हम अध्यापक बोलते हैं कि बहुत बढ़िया, यानी अध्यापक सभी बच्चों को बोलते हैं कि बहुत बढ़िया। जब अध्यापक उन्हें अच्छी अच्छी बातें बता देते हैं और उनसे पूछते हैं कि आप कैसे बच्चे बनोगे, तो सभी बच्चे एक साथ बोलते हैं कि हम अच्छे बच्चे बनेंगे। तो सर बोलते हैं कि बहुत बढ़िया, यानी कि बहुत अच्छी बात है। अच्छे बच्चे देश की दौलत होते हैं और सर बताते हैं कि अच्छे बच्चे देश की दौलत यानी कि देश का धन होते हैं। तब तभी मेहुल भैया खड़े हो जाते हैं और तभी वही बच्चा मेहुल जिसने वरदान को मारा था और गाली बकी थी, वह बच्चा खड़ा हो जाता है। मेहुल बोलता है, श्रीमान जी सर, अब मैं कभी किसी को ना मारूंगा ना गाली निकालूंगा, मैं क्षमा मांगता हूँ। और मेहुल बोलता है कि सर अब मैं किसी को नहीं मारूंगा ना मैं किसी को गाली बकूंगा, वह माफ़ी मांगता है। क्षमा यानी कि माफ़ी मांगता है। एक स्वर में सब सब एक स्वर में मतलब सभी बच्चे एक साथ बोलते हैं, मेहुल भैया अच्छे भैया। मतलब जब मेहुल उसकी गलती मान लेता है और ये बोलता है कि अब मैं शैतानी नहीं करूँगा, तब सभी बच्चे एक साथ उसे बोलते हैं कि मेहुल भैया भी अच्छे भैया है। घंटी बजती है, बच्चों बेल लग जाती है, यानी कि स्कूल की छुट्टी हो जाती है। जैसा कि बच्चों हमने इस पाठ में पढ़ा तो हमने देखा कि अच्छे अच्छे बच्चे में क्या-क्या गुण होते हैं और मेहुल जो पहले शैतानियाँ करता था वो बच्चा किस प्रकार एक अच्छा बच्चा बन जाता है। तो बच्चों हमें भी क्लास में या हर जगह पे सभी से तू की जगह आप बोलकर या जी लगाकर बात करनी चाहिए, मम्मी पापा की सेवा करनी चाहिए, हमें शैतानियाँ नहीं करनी चाहिए और किसी से भी गालियाँ या किसी को भी नहीं मारना चाहिए, किसी को गाली नहीं बकनी चाहिए। तो बच्चों हम अब इसके शब्दार्थ करते हैं। गाली निकालना यानी बुरे शब्द कहना, टू अब्यूज। ब्लैक बोर्ड यानी कि श्यामपट्ट, पंक्ति यानी कतार, क्यू, प्रार्थना सभा यानी वंदना स्थल, प्रेयर मीटिंग, शांत यानी शांत खड़े होना, शांत खड़े रहना, बिना हिले डुले चुपचाप खड़े रहना, टू स्टैंड मोशनलेस, सेवा करना, मदद करना, टू सर्व, दौलत यानी धन, मनी, क्षमा मांगना यानी माफ़ी मांगना, टू अपोलोजी। देखो बच्चों हमने इस कविता में पढ़ा कि अच्छे बालक में कैसे कैसे गुण होती हैं, होते हैं और हम किस प्रकार अच्छे बालक बन सकते हैं। हमें किसी से तू तू बात नहीं बोलनी चाहिए, हमें सबसे आप लगाकर बात करना चाहिए, सभी की बात माननी चाहिए और टीचर की क्लास में शांति से बात सुननी चाहिए। तो बच्चों अब, अब नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you so much.